यह वीडियो इकराइ युनिवर्सिटी में नैटिकल के प्रोग्राम से से रेलेदेट है, is वीडियो में हम लुएंस्टी उफर करती, उनका फीूह स्ट्रक्टर देखेंंगे और अब दोहसर चोबिस के इड्मिशन कम होंगे, इस अब लीकल समें इसमद हैं इसमें दो में चल्गा रिखेंगे सबसे पहले अब बात खरनें अप्र क्राइब को हैं टोटन टॉटल डस चुमिस्ट्र गुंठरे बाध्टर कर नदिजरा से D.P.T. है इसकी जो 1st semester की फीज है वो 1,49,000 रूपीज है then BS Nursing है जिसकी 1st semester की फीज 1,28,000 रूपीज है then BS Human Nutrition and Dietetics है इसकी 1st semester की फीज 1,07,000 रूपीज है then BS Anesthesia Technology है इसकी 1st semester की फीज 97,000 रूपीज है then BS Medical Lab Technology जिसे MLT भी खहते है इसकी है 97,000 रूपीज then BS Radiology Technology है इसकी भी 97,000 है then BS Dinted Technology इसकी भी सेम है BS Optometry है and then BS Psychology है जिसकी 1st semester की फीज 2,97,500 रूपीज है और D.P.T. और FAMD. के इलावा बाकि जिपने प्रोग्राम्स यहां पर हमने बताए हैं आपको इनकी जो eligibility criteria है intermediate pre-medical का हो 50% है इसके अलावा जो human nutrition and dietetics वाली category है उसमें आप अगर आपनी intermediate में home economics से पढ़ावाए तब भी आप इसमें apply कर सकते हैं और D.P.T. और FAMD के लिए 60% है इसके इलावा अगर हम admissions की बात करें सेशन 2014 के लिए तो इस वक्त इन तमाम medical के प्रोग्राम्स में एकराई इन्वर्स्टी ने admissions अपनी ओपन की में हैं या आपको स्क्रीन पर इसके admission portal दिख रहा है जहां पर आप जागर online registration कर सकते हैं तो इ और जो test date है उसके बारे में है कि जिसने भी campuses है क्राई university के उनमें आप attend कर सकते हैं walk-in test या आप registration कराएं और किसी बिरन जाकर जब अभी आपकी तयारी मुकमल हो जाए तो जाकर walk-in test देते हैं और फिर आपकी बता दिया जाएगा आपको क्या आप eligible हैं या पर नहीं है तो यह थी क्राई जिसने भी और इसके एक तवाम प्रोग्राम्स थी इंफोर्मेशन आयाँ पापको वेधियो अच्छे लगी होगी तो सब्स्क्राइब कर दीजेगा और लेते सब्दीक्त दिने बेल आपिन को भी ट्रस कर दीजेगा